Hello everyone, I welcome you all to this incredible platform of IndoLogus. आज की इस वीडियो में हम art and culture से रिलेटेड Important MCQs का डिस्कशन करने वाले हैं जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहेंगे। तो ये आपके लिए एक तरीके का रिवीजन सेशन होगा जहां पर हम आर्ट और कल्चर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Our first question is, who among the following called himself as the parrot of Hindustan? तो राइट आंसर हो जाएगा इसके लिए option number C, Amir Khusro. तो देखिए आमिर खुसरो, इन्होंने खुद को पैरट ऑफ हिंदुस्तान का जो टाइटल है, टैग है, ये दिया था। तो ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। Amir Khusro, the father of the new Persian poetic style Sab Hind और Hindustani style, calls himself as the Tote e Hind. तो देखिए आमिर खुसरो, इनको father of new Persian poetic style के नाम से भी जाना जाता है, ये भी आप मार्क कर लीजिएगा, father of Persian poetic style. और इन्होंने खुद को तोता ए हिंद की उपाधि दी थी, जिसका मतलब होता है parrot of Hindustan. He used to call himself as the parrot of India. Next question, which language was used by Tulsidas for Ramcharitmanas? तो देखिए रामचरितमानस it was written by Tulsidas. तो इन्होंने रामचरितमानस में हमें बताना है कौन सी भाषा का प्रयोग किया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अवधी। तो अवधी लैंग्वेज का यूज़ किया था रामचरितमानस में, अवधी लैंग्वेज में लिखी गई थी रामचरितमानस। Ramcharitmanas was written by Tulsidas. जबकि अगर हम बात करें रामायण की, तो रामायण ये संस्कृत लैंग्वेज में लिखी गई थी और इसको वाल्मीकि ने लिखा था। तो Ramcharitmanas was written in Awadhi language, you have to remember this. Next question, by what name did Guru Nanak's disciple Lahna later become famous? तो हमें बताना है कि जो गुरु नानक जी थे उनके एक डिसाइपल यानी शिष्य थे लाहना, वो लेटर मतलब बाद में किस नाम से जाने जाते थे। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अगंत, या फिर इनको अंगद के नाम से भी जाना जाता था। So option B will be the right answer. The former name of Angad Dev was Lahna. तो इनका फॉर्मर नेम यानी पुराना नाम लाहना था। You have to remember this, आप इसे मार्क कर लीजिए, कई बार एग्जाम्स में क्वेश्चन ट्विस्ट वगैरह करके भी पूछे जाते हैं। सो अंगद देव और Guru Angad Dev was one of the gurus of the Sikh. He had such a spiritual activity before that he became a true Sikh and a great teacher. तो देखिए जो गुरु अंगद देव थे ये एक शिष्य थे गुरु नानक जी के। तो अगर हम बात करें सिखिज्म में टोटल कितने गुरुज थे, so total in there in total there were 10 gurus of Sikh in Sikhism, and uh, out of them the last guru was Guru Gobind Singh.
Next question, who is known who is known in the world of music as the wizard of sitar? तो देखिए अगर हम बात करें संगीत की दुनिया में द विजार्ड ऑफ सितार यानी विजार्ड मतलब जादूगर ऑफ सितार किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रहीम सेन को द विजार्ड ऑफ सितार के नाम से जाना जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम्स के लिए, क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार previous year question as a previous year question की तरह पूछा जा चुका है, तो ऐसे क्वेश्चंस की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है। So Rahim Sen is known as the magician of sitar in the world of music. Next question, which of the following is not a part of Char Dham Yatra in northern India? तो राइट आंसर हो जाएगा इसके लिए ऑप्शन नंबर सी, वैष्णो देवी। तो वैष्णो देवी आपने चार धाम यात्रा के बारे में सुना होगा जो मेनली नॉर्दर्न इंडिया में होती है। तो इसमें देयर आर चार धाम मतलब फोर फोर पिलग्रिमेज प्लेसेस हैं, तो इनमें से Vaishno Devi is not one among them. तो देखते हैं among the countless religious sites and circuits that devotes visits in Uttarakhand, that devotees visit in Uttarakhand, one of the most prominent is the Char Dham Yatra. और ये चार धाम यात्रा ये मेनली उत्तराखंड में ये चार धाम यानी पिलग्रिमेज साइट लोकेटेड हैं जहाँ पे from all over the world devotees आते हैं। सो द यात्रा और the pilgrimage is a tour of the four holy sites. Char Dham Yatra में जो फोर होली साइट्स हैं वो है Yamunotri, Gangotri, Kedarnath and Badrinath. Next question, in which of the following states is the festival of Hareli celebrated? Right answer हो जाएगा इसके लिए ऑप्शन डी, छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ में जो हरेली का फेस्टिवल है ये सेलिब्रेट किया जाता है। So the Hareli festival of Chhattisgarh is celebrated with great pomp and gaiety. The word Hareli comes from Hariyali in Hindi which means greenery. तो मेनली ग्रीनरी को डिवोट करने के लिए एज अ हार्वेस्ट फेस्टिवल जो हरेली फेस्टिवल है ये छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है। Next question, what was the original name of Tansen? One of the most asked question है ये। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रामतनु पांडे। तो रामतनु पांडे ये ओरिजिनल नेम था तानसेन का। तानसेन और Ramtanu Pandey was a great scholar of Hindustani classical music. की म्यूजिक से एसोसिएटेड है, मेनली क्लासिकल म्यूजिक से एसोसिएटेड थे। He was also counted among the Navratnas of emperor Akbar. तो अकबर इनके जो नवरत्न थे यानी नाइन ज्वेल्स थे उनमें से एक रामतनु पांडे यानी तानसेन भी थे। Next question, Amir Khusro was a disciple of. Right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, निज़ामुद्दीन औलिया। तो देखिए आमिर खुसरो के जो टीचर थे वो थे Nizamuddin Auliya. At the age of eight he became a disciple of the famous Sufi Hazrat Nizamuddin. तो आमिर खुसरो के जो टीचर थे उनका नाम था निज़ामुद्दीन औलिया, ये आपने याद रखना है। He wrote poetry primarily in Persian. तो ये मेनली पर्शियन लैंग्वेज में लिखा करते थे।
Next question, what was the real name of Gautam Buddha? Right answer हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए option number A, that is Siddharth. तो गौतम बुद्ध इनका जो रियल नेम था यानी वास्तविक नाम था वो था Siddharth. So the real name of Gautam Buddha, who is considered to be the founder of Buddhism, इनका जो रियल नेम था वो था Siddharth. Gautam Buddha was a Shraman on whose teachings Buddhism became popular. तो गौतम बुद्ध की जो टीचिंग्स थी उनकी वजह से ही जो मेनली बुद्धिज्म रिलीजन है वो काफ़ी ज़्यादा फेमस हुआ। He was born in Lumbini in 563 BC in the house of King Shuddhodan of the Ikshvaku dynasty, Kshatriya Shakya clan. तो उनके क्लैन जो का नाम था वो था साके क्लैन और इनके फादर का नाम था किंग शुद्धोधन और इनकी डायनेस्टी का नाम जो इम्पोर्टेंट बनता है वो था इक्ष्वाकु डायनेस्टी और इनकी मदर का नेम था महामाया, जो यहाँ पर मेंशन था लुम्बिनी, ये नेपाल प्रोविंस में करेंटली लोकेटेड है। अगर बात की जाए इनकी डेथ की, प्लेस ऑफ डेथ की, तो इनकी प्लेस ऑफ डेथ थी Kushinagar. Next question, in which of the following states of India Yakshagana dance, which is a drama dance, is popular? Right answer हो जाएगा इसके लिए ऑप्शन नंबर सी, कर्नाटका। तो कर्नाटका का one of the famous dance drama है Yakshagana. Yakshagana is a traditional theatre form of Karnataka. Its literal meaning is Yaksha's song. It developed in the Udupi district of Karnataka. तो कर्नाटका की जो उडुपी डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर ये डेवलप हुआ, वहाँ पे ये फेमस हुआ। Its origin is believed to be between tenth and sixteen century के बीच में अराउंड यक्षगान जो एक फेमस डांस ड्रामा है कर्नाटका का, ये ओरिजिनेट हुआ। You have to remember this. Next question देख लेते हैं। What was the real name of Swami Vivekananda? Important question. Right answer होगा इस क्वेश्चन के लिए option number A, Narendra Nath Dutt. तो ऑप्शन ए सही आंसर है, नरेंद्र नाथ दत्त। ये फेमस, ये रियल नेम था या फिर फॉर्मर नेम था, वास्तविक नाम था स्वामी विवेकानंद का। तो स्वामी विवेकानंद जी, इनकी one of the most famous book है कर्मयोग और राजयोग, राजयोग, जो काफ़ी ज़्यादा बार एग्जाम्स में रिपीट हुई हैं। सो स्वामी विवेकानंद, विवेकानंद इनका जो जन्म हुआ था 12 जनवरी 1863 में हुआ था। देखिए 12 जनवरी को हम हर साल नेशनल यूथ डे की तरह मनाते हैं क्योंकि ये इनकी बर्थ डेट है। एंड uh, इनका जो रियल नेम था वो नरेंद्र नाथ दत्त था, जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। Next question, which of the following is the most famous and ancient book of drama in India? Right answer हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए option number C, Natyashastra of Bharat Muni. तो देखिए भरत मुनि द्वारा लिखी गई जो ये बुक है नाट्यशास्त्र, ये इंडिया की सबसे पुरानी और फेमस यानी प्रसिद्ध बुक है ऑफ ड्रामा। तो देखिए Natyashastra of Bharat Muni is the most ancient and most famous book of drama in India. इसको कंसिडर किया जाता है as most famous book of drama and most ancient book of drama in India.
Next question, what was the real name of Amir Khusro? Right answer हो जाएगा इसके लिए option number A Mohammad Hasan. तो मोहम्मद हसन ये इनका ओरिजिनल नेम था आमिर खुसरो का। हमने इनके टीचर के बारे में भी डिस्कस किया था, तो आपको उनका नाम कमेंट सेक्शन में बताना है, ये आपका होमवर्क है। तो Abul Hasan Yamin Uddin Amir Khusro, who was a fourteenth century, uh, who was in, who came to India in fourteenth century, achieved living near Delhi around the century. He was a poet, singer and musician. तो एक फेमस पोएट, सिंगर और म्यूजिशियन थे। Next question, the most popular festival in Tamil Nadu is? Right answer हो जाएगा इसके लिए ऑप्शन नंबर डी पोंगल। तो देखिए पोंगल ये सबसे ज़्यादा फेमस फेस्टिवल है तमिलनाडु का और ये एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है। Pongal is the most famous festival that is celebrated in Tamil Nadu. It is one of the harvest festival. Harvest festival mainly crops से एसोसिएटेड होती हैं। जब क्रॉप्स बन जाती हैं तो उनके बाद जिन फेस्टिवल्स को सेलिब्रेट किया जाता है in honour, in order to honour the crops, उनको हम हार्वेस्ट फेस्टिवल्स के नाम से जानते हैं। Next question, the nineteenth century saw the golden age of Kathak under the patronage of Wajid Ali Shah, who was the last Nawab of. तो हमें बताया है कि जो नाइनटीन सेंचुरी थी उसने गोल्डन एज देखा अपना कथक का, और हमें बताया है किसके अंडर देखा। देखिए आपको ये भी याद रखना है, वाजिद अली शाह के अंडर जो कथक एक क्लासिकल डांस फॉर्म है उसका गोल्डन पीरियड माना जाता है, और ये लास्ट नवाब कौन से एरिया के थे हमें बताना है। So the right answer will be option number C, Awadh के लास्ट नवाब थे Wajid Ali Shah. The 19th century saw the golden age of Kathak under the patronage of Wajid Ali Shah, who was the last Nawab of Awadh. He established the Lucknow Gharana with the strong accent on bhav. तो इन्होंने लखनऊ घराना को भी इस्टेब्लिश किया था, जहाँ पर मेनली कथक के जो भाव वगैरह थे उनकी स्ट्रॉन्ग प्रैक्टिस की जाती थी with the, with the original and ancient, uh, ancient accent of bhav. जो भाव होते थे उनको गाया जाता था और उनकी ओरिजिनल और स्ट्रॉन्ग एसेंट को इन्होंने लखनऊ घराने में स्टैब्लिश किया था। Next question, Pavakoothu of Kerala is a famous. Right answer हो जाएगा इसके लिए option number B, puppet show. तो देखिए पावाकूथू ये केरला का एक फेमस पपेट शो है। पपेट शो मतलब कठपुतली वाला एक शो, जहाँ पर मेनली कठपुतलियों को नचाया जाता है। It is the traditional glove puppet show of Kerala. तो केरला में ये फेमस है, आपने याद रखना है name Pavakoothu. It originated in the period around eighteenth century A D. The puppets are decorated with colourful head gears, feathers and face paints. तो पपेट्स को सजाया जाता है और इनको मेनली हाथों से कंट्रोल किया जाता है। It evidences the influence of the Kathak, Kathakali dance form और ये सिमिलर टू है कथकली जो डांस फॉर्म है, one of the most famous classical dance form Kathakali से ये इन्फ्लुएंस्ड माना जाता है। कभी आपसे पूछा जाए कि Pavakoothu is influenced by which famous dance form, so your answer will be Kathakali. The plays are themed around the narrations of Ramayana and Mahabharata. तो रामायण और महाभारत की मेनली नरेशंस किए जाते हैं इस शो में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। When was the Indian People's Theatre Association established? Right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 1943 में इंडियन पीपल्स थिएटर एसोसिएशन को स्टैब्लिश किया गया था। The Indian People's Theatre Association was established in the year 1943. It played important role in the growth and development of theatre in India. तो इसका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल था इंडिया में थिएटर को आगे बढ़ाने में। Next question, Bhand Pathar theatre is a tradition primarily of which of the following states or union territories of India? तो भांड पाथर हमें बताना है कि कौन से स्टेट का फेमस ट्रेडिशनल एक, अ, थिएटर है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number C, Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir का फेमस ये एक, अ, ट्रेडिशनल फॉर्म ऑफ थिएटर है। Bhand Pathar is a folk theatre of Kashmir. The Bhand Pathar is popularly is a popular form of the folk theatre and the word Bhand stands for jester, जिसका मतलब जोक होता है। भांड का मतलब होता है एक तरीके से जोक्स, जोक्स से रिलेटेड, वाइल पाथर मीन्स ड्रामा। तो जोक से भरा हुआ एक ड्रामा है भांड पाथर, ये जम्मू एंड कश्मीर में फेमस है। It is exclusively associated with the community of Bhands or folk theatre of actors in India. Next question, which of the following is called as the storehouse of the world art collection? Important question है, राइट आंसर हो जाएगा इसके लिए option number D, Salarganj, Salar Jung museum. Option number D सही आंसर हो, हो जाएगा, सलार जंग म्यूजियम। ये इसे store house of the world art collection के नाम से जाना जाता है और ये इंडिया में ही सिचुएटेड है। So Salar Jung museum is called as the store house of the world art collection. The museum is an art museum. तो ये म्यूजियम एक तरीके का आर्ट म्यूजियम है। It is located in Darushifa on the bank of Musi river of Hyderabad. तो Musi, Hyderabad is situated on the bank of Musi river और इसके बैंक में ही ये जो म्यूजियम है ये सिचुएटेड है और ये वर्ल्ड का थर्ड लार्जेस्ट म्यूजियम है इंडिया में। And it is the third largest museum in India. Sorry, ये इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट म्यूजियम है। अगर हम बात करें इंडिया के लार्जेस्ट म्यूजियम की तो देखिए, so the largest museum of India is the Indian museum और ये कहाँ पर लोकेटेड है? ये वेस्ट बंगाल में लोकेटेड है।
Next question, All Souls Day is a dash festival. Right answer हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए option number C, Christian festival. तो ऑल सोल्स डे ये मेनली क्रिश्चियन जो रिलीजन है उसमें मनाया जाता है All Souls Day. Next question, Rath Yatra at Puri is celebrated in the honour of. Right answer होगा ऑप्शन सी, लॉर्ड जगन्नाथ को ऑनर करने के लिए रथ यात्रा जो एक फेस्टिवल है इसे मनाया जाता है। रथ यात्रा, यथ यात्रा या फिर रथ यात्रा हम इसे कहते हैं। The festival of chariot, chariots of Shri Jagannath is celebrated every year at Puri, the temple town of Odisha. तो पुरी में ये सेलिब्रेट किया जाता है। पुरी को टेम्पल टाउन ऑफ ओडिशा के नाम से भी जाना जाता है। Next question, Papeti is the festival of. Right answer हो जाएगा इसके लिए ऑप्शन नंबर ए, पारसीज। तो पारसीज का एक फेमस फेस्टिवल है Papeti. You have to remember this. Papeti is the festival of Parsis. It is one of the most propitious days of the Parsis calendar. Propitious मतलब मेनली होता है सेक्रेड डेज या फिर पवित्र से हम इसे कह सकते हैं। It is celebrated on the eve of new year और ये न्यू ईयर की ईव को सेलिब्रेट किया जाता है। You have to remember this. Next question देख लेते हैं। Which among the following city was given as Guru Dakshina by Pandavas to Guru Dronacharya? तो देखिए गुरु द्रोणाचार्य ये टीचर थे पांडवास के, मेनली महाभारत से ये एसोसिएटेड है। तो महाभारत, महाभारत में जो पांडव थे उनके जो गुरु थे वो थे गुरु द्रोणाचार्य। तो कौन सी सिटी का नाम, कौन सी ऐसी सिटी थी जहाँ पर पांडव जो थे उन्होंने गुरु द्रोणाचार्य को दक्षिणा दी थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गुरुगांव। तो देखिए गुरुगांव जिसे अब गुरुग्राम के नाम से भी जाना जाता है, यहाँ पर पांडवों ने गुरु द्रोणाचार्य को गुरु दक्षिणा दी थी, इसलिए इस जगह का नाम गुरुगांव पड़ गया। तो चलिए अब इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं। The town derived its name from Guru Dronacharya. The village was given as Guru Dakshina to him by his students. तो इनके स्टूडेंट्स ने, गुरु द्रोणाचार्य के स्टूडेंट्स ने इन्हें गुरु दक्षिणा दी थी। Who were the Pandavas and hence the it came to be known as Gurugram, इसलिए इसका नाम गुरुग्राम पड़ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Jallikattu is associated with which of the following Indian festival? Right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पोंगल। तो देखिए पोंगल से एसोसिएटेड है जलाईकट्टू, हमने अभी डिस्कस किया। Pongal it is mainly celebrated in the state of Tamil Nadu, ये वहाँ का एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है और जलाईकट्टू जो ये टर्म है ये उससे एसोसिएटेड है। तो चलिए जानते हैं जलाईकट्टू होता क्या है। So the running of bulls called as Jallikattu occurs among the Tamil of uh, southern India as a part of annual Hindu festival of Pongal. It occurs in the month of January में ये सेलिब्रेट किया जाता है मेनली तमिलनाडु में, और ये एक हिंदू फेस्टिवल है।
Next question, Bihu is a folk dance of which state? Right answer हो जाएगा इसके लिए ऑप्शन नंबर ए, असम। तो असम का एक बहुत फेमस डांस है Bihu. The Bihu dance is an indigenous, यानी कि it originated from that area only, indigenous folk dance from the Indian state of Assam. It is related to the Bihu festival and is an important part of Assamese culture. तो जो बिहू फेस्टिवल है ये इससे भी एसोसिएटेड है बिहू डांस। बिहू एक फेस्टिवल भी है एज वेल एज इसे एक फोक डांस की तरह भी मनाया जाता है। ये मेनली असम में मनाया जाता है, ये आपने याद रखना है। Next question, Poush Mela displays the local artisans displaying folk dances, music and food and culture of. Right answer होगा option number B, West Bengal. तो देखिए वेस्ट बंगाल में मनाया जाता है पौष मेला और यहाँ पर जो लोकल आर्टिशियंस होते हैं वो क्या डिस्प्ले करते हैं, फोक डांसेस को डिस्प्ले करते हैं, फोक म्यूजिक को डिस्प्ले करते हैं, वहाँ का जो फेमस फूड है उसको डिस्प्ले किया जाता है और वहाँ के कल्चर को भी डिस्प्ले किया जाता है। Poush Mela festival, Poush Mela means fair, fair एक तरीके से हम फेस्टिवल मान सकते हैं, a kind of festival, because a fair is considered to be a kind of festival. Poush Mela, So it displays the local artisans displaying foods, dances, music, culture of West Bengal. It is an annual festival which takes place in Shanti Niketan in, in Birbhum district of West Bengal. So Shanti Niketan, it is, uh, it was created by, it was established by Rabindranath Tagore. इसके यहाँ पर जो ये फेस्टिवल है यहाँ पर होता है शांति निकेतन में, जो वेस्ट बंगाल में लोकेटेड है। और देखिए इससे पहले हमने शांति निकेतन की बात की थी, तो शांति निकेतन मैंने आपको बताया रविंद्रनाथ टैगोर जी ने स्टैब्लिश किया था। तो इसको कब स्टैब्लिश किया गया था? 22 दिसंबर 1901 में इसे स्टैब्लिश किया गया था। अगर हम बात करें ट्वेंटी सेकेंड ऑफ, अ, दिसंबर की, तो इसे मैथमेटिक्स डे के तरह सेलिब्रेट किया जाता है। Next question, the Tanakh is the sacred text of which religion और सेक्ट? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जुडाइज्म। तो जुडाइज्म का एक फेमस सैक्रेड मतलब पवित्र तरीके का जो टेक्स्ट है that is Tanakh. The Jewish scriptures are called as Tanakh. तो जो ज्यूज इनके स्क्रिप्चर्स होते हैं इनको हम तनाख की तरह रेफर करते हैं after the first letters of the three parts in the Jewish tradition. Next question, in which state of India is Bhagoria Haat festival celebrated? Right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मध्य प्रदेश। तो देखिए मध्य प्रदेश में भगोरिया हाट फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। भगोरिया हाट फेस्टिवल इसको एक तरीके का प्यार का, a festival of love, life, music and colours माना जाता है। Bhagoria no doubt carves a special niche among us the tribal people of Madhya Pradesh. और मेनली ट्राइबल पीपल को एक तरीके से उनका कल्चर ट्रेडिशन को डिस्प्ले किया जाता है भगोरिया हाट फेस्टिवल में, ये आपने याद रखना है। Next question, the famous Ganga Sagar Mela and annual fair is held in which state of India?
Right answer हो जाएगा ऑप्शन डी वेस्ट बंगाल। तो गंगा सागर मेला इसे वेस्ट बंगाल में सेलिब्रेट किया जाता है, ये आपने याद रखना है, ये एक तरीके का एनुअल फेयर है। The Ganga Sagar Mela is a religious festival and second biggest festival of India after the Kumbh Mela of India celebrated on Sagar Dweep, Sagar Island in the West Bengal state of India. तो इंडिया का जो सबसे बड़ा मेला है, फेयर है, वो कुंभ मेला माना जाता है और उसके बाद सेकंड बिगेस्ट फेयर गंगा सागर मेला को कहा जाता है। The fair is a six day fair held in the month of January में भी ये सेलिब्रेट किया जाता है, ये फेस्टिवल भी, ये मेला भी जो फेयर है in the month of January में सिक्स डेज की इसकी ड्यूरेशन होती है। Next question, what was the real name of Guru Nanak? Right answer हो जाएगा इसके लिए ऑप्शन नंबर सी नानक। तो देखिए गुरु नानक जी, इनको कई नाम से जाना जाता था, पर इनका जो रियल नेम था वो था Nanak. Nanak is the first Adi Guru of Sikh. तो देखिए सिखिज्म में जो फर्स्ट आदि गुरु थे वो थे गुरु नानक जी एंड लास्ट थे Guru Gobind Singh. His followers called him Nanak, Nanak Dev ji, Baba Nanak and Nanak Shah. And इनका रियल नेम नानक था। You have to remember this. तो चलिए इसके साथ हमारी ये वीडियो कंप्लीट हुई। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। It helps us a lot. Thank you for being with me and have a wonderful day ahead. And I wish all the best for your exams.